Welcome to my channel harugeomatics। हमने जो लास्ट क्लास में पढ़ा था वो थोड़ी पेन की दिक्कत हो रही थी तो मैं सही से लिख नहीं पा रहा था। हम जो स्टार्ट किए थे वो Most Probable Value Determination किए थे कि कैसे Most Probable Value निकालते हैं और उसके लिए हमें नॉर्मल इक्वेशंस लिखनी पड़ती हैं तो कैसे लिखते हैं। आज हम सेकंड लेक्चर करेंगे, सेकंड एग्जांपल करेंगे। फर्स्ट एग्जांपल हमने प्रीवियस उसमें देख लिया था लेक्चर में, तो आज हम सेकंड एग्जांपल से स्टार्ट करेंगे। अब इसमें क्या है, हमारे पास जो ए की वैल्यू दे रखी है हमारे पास thirty degree twenty eight minute forty second, जिसका वेट दो दे रखा है, और थ्री ए की वैल्यू दे रखी है, वेट थ्री दे रखा है। यहाँ पर जो हमारे पास है वो कॉफिशिएंट तो एक ही है, जो अननोन है हमारे पास वो एक ही है ए, तो लेकिन वेट भी गिवन है इसमें, कॉफिशिएंट के साथ साथ हमारे पास वेट भी गिवन है इस एग्जाम्पल में। तो इसके लिए हमें क्या नॉर्मल इक्वेशंस लिखनी पड़ेंगी। तो हम इसमें नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे ए के लिए। तो जब हम नॉर्मल इक्वेशन लिखते हैं तो हमें एक चीज़ याद रखनी है कि अगर वेट गिवन है तो हमें वेट से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कॉफिशिएंट के साथ साथ। अगर वेट गिवन नहीं है तो सिर्फ हमें कॉफिशिएंट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जैसे कि अगर हम यहाँ पे, अ, इस एग्जांपल को सॉल्व करते हैं तो इसमें ए की वैल्यू जो है वो है thirty degree twenty eight minute forty second और जिसका वेट है टू। तो जब हम नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे पहले, अ, इसके लिए तो वो हो जाएगा, इसका कॉफिशिएंट हम वन मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो वेट को मल्टीप्लाई करेंगे, उसके साथ साथ हम कॉफिशिएंट को मल्टीप्लाई करेंगे, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, two into thirty degree twenty eight minute forty second. और जब दूसरे के लिए लिखेंगे तो इसका कॉफिशिएंट थ्री है और वेट भी थ्री है, तो पहले वेट से मल्टीप्लाई किया हमने और फिर उसके कॉफिशिएंट से मल्टीप्लाई किया जो वैल्यू है। तो ये हमारे पास कितनी हो जाएगी, three into three into ninety one degree twenty five minute fifty five second. तो अब इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हमारे पास कितना हो गया, ये हो गया हमारे पास टू ए और ये कितना हो गया three into three into three twenty seven A. तो ट्वेंटी सेवन ए की वैल्यू है हमारे पास ये, और ये हमारे पास टू ए की वैल्यू। अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये कितना हो गया ट्वेंटी नाइन ए, और ये इसको सॉल्व करेंगे अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे इसको और नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे इस वैल्यू को, फिर इन दोनों को हम ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद जो आएगा हमारे पास वो यहाँ लिखेंगे, जैसे इन दोनों को ऐड किया था हमने वैसे ही हम उन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देंगे। तो इन दोनों को ऐड करने के बाद जो हमारे पास आएगा वो हमारे पास आएगा eight eighty three degree fifty minute and thirty five second. तो ट्वेंटी नाइन ए की वैल्यू हमारे पास इतनी आ गई। जब हम ए की वैल्यू निकालेंगे तो ए को इससे ट्वेंटी नाइन डिवाइड कर देंगे तो ए की वैल्यू हमारे पास ये हो जाएगी। तो ए की जो Most Probable Value निकलेगी वो इसको डिवाइड करने के बाद जो भी रिजल्ट आएगा, जैसे आएगा thirty degree twenty eight minute and thirty eight point five second, ये हमारे पास Most Probable Value हो जाएगी ए की। तो दो चीज़ें याद रखनी है, अगर वेट दे रखा है तो वेट से भी मल्टीप्लाई करेंगे और कोफिशिएंट से भी मल्टीप्लाई करेंगे। अगर वेट नहीं दे रखा है तो सिर्फ उसके कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करके नॉर्मल इक्वेशन लिख देंगे। तो सिंपल सी चीज़ है। अगला एग्जांपल देख लेते हैं, Most Probable Value निकालना है। अब इसमें क्या है, दो अननोन है, एक ए अननोन है, एक बी अननोन है। तो हमारे पास जितने अननोन होंगे उतनी नॉर्मल इक्वेशन लिखनी पड़ेंगी। तो नॉर्मल इक्वेशन लिखने का जो रूल होता है वो है हमारे पास, जैसे नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे, नॉर्मल इक्वेशन फॉर ए, तो नॉर्मल इक्वेशन फॉर ए लिखेंगे तो जहाँ जहाँ जिस जिस इक्वेशन में ए की वैल्यू है उसके कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करके उस इक्वेशन को लिखेंगे और साथ के साथ उसके वेट से भी मल्टीप्लाई करेंगे अगर वेट गिवन है तो हमारे पास। तो इसके केस में क्या है, अगर हम ए के लिए नॉर्मल इक्वेशन लिख रहे हैं तो ए एक तो हमारे पास यहाँ पर है और एक ए इस इक्वेशन में ए है, इसका वेट टू है और इसका वेट फोर है। अगर देखा जाए तो आ, अगर देखा जाए तो इसका कोफिशिएंट जो है ए का वो वन ही मान के चलेंगे क्योंकि कुछ आगे है नहीं, तो यहाँ पर भी वन है हमारे पास जो कोफिशिएंट है ए का, तो कोफिशिएंट वन है लेकिन वेट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा नॉर्मल इक्वेशन लिखने के लिए। तो नॉर्मल इक्वेशन लिखते हैं ए के लिए, तो पहले इस इक्वेशन को लेंगे तो हमारे पास पहले वेट से मल्टीप्लाई किया, फिर उसके कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई किया और फिर जो इक्वेशन है कितना हो जाएगा, two into nine degree forty eight minute thirty six second, thirty six point six second. तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे जो भी आएगा। और हमारे पास इसमें भी ए है हमारे पास अननोन, तो इस इक्वेशन को ही मल्टीप्लाई करेंगे। इसका ए का कोफिशिएंट कितना है, वन है और वेट कितना है, फोर है इस इक्वेशन का। तो पहले वेट से मल्टीप्लाई किया, फिर ए के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई किया और फिर A plus B equal to four into one into one zero four degree twenty six minute twenty eight point five second. फिर हमारे पास ये नॉर्मल इक्वेशन ये हो गई, इसको सॉल्व कर लेंगे और इसको सॉल्व कर लेंगे, फिर दोनों को ऐड करके लिख देंगे। फिर जो भी हमारे पास ऐड करके आएगा, जैसे आएगा हमारे पास कितना आएगा, six A plus four B is equal to कितना आ जाएगा, five one seven degree twenty three minute and seven point two second. तो एक इक्वेशन ये हो गई। अब क्या हम नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे बी के लिए। अब नॉर्मल इक्वेशन अगर हम बी के लिए लिखते हैं तो कैसे लिखेंगे, वो भी बी के कोफिशिएंट और उसके वेट को लेंगे। नॉर्मल इक्वेशन फॉर बी, Normal equation for B. तो बी का यहाँ पर कोफिशिएंट वन है, वेट थ्री है, यहाँ पर भी बी है इस इक्वेशन में तो इसका कोफिशिएंट वन है, वेट फोर है। तो नॉर्मल इक्वेशन फॉर बी लिखेंगे तो weight into coefficient into equation कितना है, सॉरी यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास three into fifty four degree thirty seven minute forty eight point three second. और फिर इस इक्वेशन को भी नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे बी के लिए, तो weight into coefficient into equation, तो कितना हो गया four into one zero four degree twenty six minute twenty eight point five second. फिर इसको सॉल्व करके ऐड कर लेंगे, इसको और इसको ऐड कर लेंगे। दोनों को ऐड करने के बाद कितना आ जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा हमारे पास फोर ए, ये आ जाएगा हमारे पास four A plus seven B is equal to five eighty one degree thirty nine minute. अगर आप इसको सॉल्व करोगे खुद से तो ये रिजल्ट आएगा आपका। अभी हमारे पास नॉर्मल इक्वेशन फॉर ए हो गया, ये सेकंड इक्वेशन हो गई। और फर्स्ट इक्वेशन हमने जो ए के लिए लिखी थी नॉर्मल इक्वेशन, वो क्या आई थी हमारे पास, six A plus four B is equal to कितना आया था, फाइव वन सेवन डिग्री, इसको लिखेंगे फाइव वन सेवन डिग्री, ये हो गया five one seven degree and twenty three minute, जो भी आपका पहले रिजल्ट आया था, और सेवन पॉइंट टू सेकेंड। ये इक्वेशन वन थी हमारे पास। अब हमारे पास दो अननोन है, एक ए अननोन है, एक बी अननोन है, इसमें भी एक अननोन बी है, एक, तो दो अननोन और दो इक्वेशन है हमारे पास। तो इन दोनों को सॉल्व करके हम ए और बी की वैल्यू निकाल लेंगे। तो जो ए और बी की वैल्यू आएगी हमारे पास इन दोनों को सॉल्व करके, जैसे कि इसके कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई किया इस इक्वेशन को, जैसे इसका सिक्स कोफिशिएंट है, इसका फोर है, तो इसको या तो थ्री से इस पूरे इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो और इसको टू से मल्टीप्लाई करके ए में से बी माइनस मीन्स इस इक्वेशन में इस इक्वेशन को माइनस करके ए ए कट जाएगा, फिर बी की वैल्यू निकल जाएगी, फिर किसी एक इक्वेशन में बी की वैल्यू पुट करके ए की वैल्यू निकल जाएगी। तो हमारे पास बी और ए की वैल्यू निकल जाएगी। तो जो हमारे पास ए और बी की वैल्यू आ रही है वही हमारे पास मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू हो जाएगी इसकी। तो जब आप उसको सॉल्व करोगे तो ए की वैल्यू जो आनी है हमारे वो आएगी हमारे पास मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू जो आएंगी हमारे पास Most probable value आएगी हमारे पास ए के लिए, ए की आएगी हमारे पास forty nine degree forty eight minute thirty eight point three second. और जो बी के लिए आएगी वो आएगी हमारे पास fifty four degree thirty seven minute forty nine point four second. आप अपना इससे रिजल्ट चेक कर सकते हो, जो भी आप सॉल्व करके निकालोगे तो आपका इतना आना चाहिए। तो जितने भी अननोन रहेंगे उतने हमारे पास नॉर्मल इक्वेशंस बनेंगी, ये मैंने पहले भी आपको बताया था, तो उसी से हम लिख रहे हैं। अगर आगे नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं, इसमें क्या हमारे पास तीन अननोन है, एक हमारे पास अल्फ़ा अननोन है, बीटा अननोन है और गामा अननोन है। तीन अननोन है तो हमारे पास नॉर्मल इक्वेशन कितनी बनेंगी, तीन अननोन, तीन अननोन का मतलब क्या है हमारे पास तीन नॉर्मल इक्वेशन बनेंगी हमारे पास। तो हमारे पास पहले नॉर्मल इक्वेशन लिखते हैं हम, normal equation for alpha, alpha के लिए नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे तो एक इसमें हमारे पास अल्फ़ा इस इक्वेशन में जिसका कोफिशिएंट वन, इसमें इक्वेशन में अल्फ़ा है जिसका कोफिशिएंट वन और इस इक्वेशन में अल्फ़ा है, तो हमारे पास इन तीनों को इंक्लूड करेंगे जब अल्फ़ा के लिए नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे तो। तो हमारे पास नॉर्मल इक्वेशन फॉर अल्फ़ा लिखना है जिसका वेट हमारे पास सामने गिवन है, तो पहले हम उसके वेट से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर इंटू इसका अल्फ़ा नहीं है ये इंटू है मल्टीप्लाई, इंटू कॉफिशिएंट कितना है one into alpha is equal to four into seventy six degree forty two minute forty six point two second. फिर हमारे पास दूसरी इक्वेशन, वेट हमारे पास कितना है थ्री इंटू उसका coefficient into alpha plus beta is equal to three into one thirty four degree thirty six minute thirty two point six second. फिर हमारे पास क्या आएगा, फिर हमारे पास आएगा थर्ड इक्वेशन, इसका वेट है वन, तो हमारे पास इसका वेट भी वन है और कोफिशिएंट भी वन है। फिर हमारे पास alpha plus beta plus gamma, तो जो इक्वेशन हमारे पास ऑलरेडी गिवन है क्योंकि वन से ही मल्टीप्लाई हो रहा है तो सेम रह जाएगी। सेम कितनी रह जाएगी, two sixty two degree eighteen minute ten point four second. अब इन तीनों को सॉल्व करके ऐड कर लेना है हमें, ऐड कर लेंगे, तीनों को सॉल्व करके ऐड करेंगे मल्टीप्लाई करने के बाद, तो हमारे पास जो भी रिजल्ट आएगा, आ, जो भी रिजल्ट आएगा वो हमारे पास अल्फ़ा बीटा गामा, क्योंकि इसमें अल्फ़ा भी है, कोफिशिएंट जो है हमारे पास वो अल्फ़ा भी है, बीटा भी है और गामा भी है, तो हमारे पास तीनों आ जाएंगे इसके इंक्लूजन में। तो हमारे पास जो नॉर्मल इक्वेशन उन तीनों को ऐड करने के बाद बनेगी वो अलग से लिख लेते हैं, आप अपना सॉल्व करके जब चेक करोगे तो आपको पता रहेगा। तो वो आएगा हमारे पास eight alpha plus four beta plus gamma is equal to nine seventy two degree fifty eight minute and fifty three second. तो आप इक्वेशन वन हो गई। फिर अब क्या है हमारे पास, इक्वेशन टू लिखेंगे, नॉर्मल इक्वेशन फॉर, हम लिखेंगे नॉर्मल इक्वेशन फॉर बीटा। तो जब हमने नॉर्मल इक्वेशन फॉर बीटा लिखा, नॉर्मल इक्वेशन फॉर बीटा लिखेंगे तो हमारे पास एक ये इक्वेशन इंक्लूड करेंगे, इसमें बीटा है, एक ये इक्वेशन इंक्लूड करेंगे, इसमें बीटा है, एक ये इक्वेशन, तीनों का कोफिशिएंट वन वन है। अगर यहाँ पे अल्फा प्लस टू बीटा होता तो बीटा का कितना कोफिशिएंट हो जाता, टू हो जाता। तो अभी क्या है, यहाँ पर जो गिवन है वो कोफिशिएंट वन है। तो सबसे पहले नॉर्मल इक्वेशन फॉर बीटा लिखेंगे तो इसके वेट से मल्टीप्लाई किया, three into coefficient into equation alpha plus beta is equal to three into one thirty four degree thirty six minute thirty two point six second. फिर हमारे पास नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे बीटा के लिए अगली वाली, इसका कोफिशिएंट वन है और वेट टू है, तो two into one into beta plus gamma is equal to two into equation one eighty five degree thirty five minute twenty four point eight second. और फिर थर्ड वाली, थर्ड वाली का वेट कितना है, वन है और कोफिशिएंट भी वन है, तो alpha plus beta plus gamma same रहेगी इक्वेशन। तो सेम हमारे पास कितनी हो गई, two sixty two degree, two sixty two degree eighteen minute ten point four second. तो ये हमारे पास बीटा के लिए हो गई। अब फिर क्या है, इन तीनों को ऐड करके रिजल्ट लिख लेंगे। इसका रिजल्ट कितना आ जाएगा, अगर मैं रिजल्ट लिखूँ इसका तो आप सॉल्व करना है इसको अपने से। तो इसका जो नॉर्मल इक्वेशन फॉर बीटा आएगी वो आएगी four alpha plus six beta plus three gamma is equal to one zero three seven degree eighteen minute, eighteen minute and thirty seven point eight second. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो अपने आप आपका ये रिजल्ट आ जाएगा। आप खुद ही दे सकते हो, तीन अल्फ़ा, यहाँ पर कोई अल्फ़ा नहीं है, यहाँ पर एक अल्फ़ा, तो चार अल्फ़ा आ गया। फिर तीन से बीटा, थ्री बीटा, इसमें टू बीटा, फाइव बीटा हो गया, और इसमें वन बीटा, सिक्स बीटा हो गया। फिर इसमें गामा नहीं है, two gamma and one gamma, three gamma हो गया। जैसे इसको मल्टीप्लाई करके आप लिखोगे, इसको मल्टीप्लाई करके तीनों को ऐड करोगे तो ये रिजल्ट आ जाएगा आपका। तो ये हमारे पास normal equation for beta second equation हो गई। अब हमारे पास थर्ड कौन सा है, थर्ड हमारे पास normal equation for gamma. Gamma के लिए लिखेंगे तो हमारे पास दो ही इक्वेशन लेनी पड़ेगी, क्योंकि एक यहाँ पर गामा है और एक यहाँ पर गामा है, और इन दोनों का कोफिशिएंट कितना है, जो गामा का कोफिशिएंट है वो वन है, इसका वेट टू है, इसका वेट वन है। तो पहले वेट फिर कोफिशिएंट इंटू इक्वेशन। तो सिंपल है, हर एक में ऐसे ही करना है, बस जितने अननोन रहेंगे उतने नॉर्मल इक्वेशन लिख के, और नॉर्मल इक्वेशन लिखने का रूल है कि पहले उसके कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करो, अगर वेट गिवन है तो उसके वेट से भी मल्टीप्लाई करो।
तो इसमें क्या है 185 degree 35 minute 24.8 second. और दूसरी जो इक्वेशन है वो weight into coefficient into equation, ये आएगा हमारे पास 262 डिग्री 18 मिनट 10.4 सेकेंड। तो इसमें दो ही इक्वेशन में गामा है, इसलिए दो ही इक्वेशन से हमें नॉर्मल इक्वेशन लिखनी पड़ेगी कोफिशिएंट गामा की। इन दोनों को ऐड करके लिखोगे तो जो आपकी इक्वेशन आएगी नॉर्मल इक्वेशन फॉर गामा वो आएगी alpha plus three beta plus three gamma is equal to six thirty three degree twenty nine minute zero second. ये हमारे पास थर्ड इक्वेशन हो गई। अब हमारे पास जो नॉर्मल इक्वेशन फॉर, ये हमारे पास नॉर्मल इक्वेशन फॉर गामा है, और हमने जो लास्ट में लिखी थी normal equation for beta and normal equation for alpha, तो वो लिख लेते हैं। जो रिजल्ट आया था अपना वो कितना आया था, बीटा के लिए आया था हमारे पास four alpha plus six beta plus three gamma is equal to one zero three seven degree eighteen minute and thirty seven point eight second. ये हमारे पास सेकंड इक्वेशन थी। और अल्फ़ा के लिए जो नॉर्मल इक्वेशन आई थी वो आई थी हमारे पास eight alpha plus four beta plus gamma is equal to nine seventy two degree fifty eight minute and fifty three, fifty three, second. तो ये फर्स्ट इक्वेशन थी। अब हमारे पास क्या है, अब अगर देखें तो तीन इक्वेशन बन गई हमारे पास। अब तीन इक्वेशन में हमारे पास अननोन कितने हैं, एक अल्फ़ा अननोन है, एक बीटा अननोन है और एक गामा अननोन है। तीन अननोन है और हमारे पास तीन ही इक्वेशन है, तो हमारे पास इसको सॉल्व करके निकाल सकते हैं आंसर अपना, जो भी आंसर आएगा। तो हमारे पास तीन अननोन, तीन अननोन एंड तीन इक्वेशन थी हमारे पास, तीन अननोन और तीन ही इक्वेशन है। तो इसको सॉल्व करोगे आप तीनों इक्वेशंस को, जैसे लीनियरली फॉर्म में जो सॉल्व करते हैं वैसे ही करना है। तो जो हमारे पास जो अल्फ़ा बीटा गामा की वैल्यू आएगी, जैसे अल्फ़ा हमारे पास सॉल्व करने के बाद आएगा seventy six degree forty two minute forty six point one seven second, और बीटा की वैल्यू आएगी हमारे पास fifty seven degree fifty three minute forty six point one three second, और जो गामा की वैल्यू आएगी वो आएगी हमारे पास one twenty seven degree forty one minute thirty eight point two six second. तो ये हमारे पास जो भी सॉल्व करने के बाद आएगी ये हमारे पास Most Probable Value हो जाएंगी हर एक एंगल की, मीन्स अल्फ़ा बीटा और गामा की। ये हमारे पास आंसर हो जाएगा। तो आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हो इससे, मैंने आपको आंसर लिख के दे दिया है।
अब ये क्या हम इसमें, अब जो अगला टॉपिक है, टॉपिक इसी से रिलेटेड है, determination of most probable value, लेकिन इसमें क्या एक दूसरा मेथड दे रखा है। इस मेथड में क्या है हमारे पास Method of Differences कहते हैं। जैसे कि अंतर क्या है दोनों में, जो भी आपको ईजी लगे वो आप अप्लाई कर सकते हो। दोनों से आंसर जो आना है वो सेम आंसर आना है। तो ये वाला मेथड भी देख लेते हैं, फिर आपको जो भी इजी लगे वो उससे आप सॉल्व कर सकते हो। इसमें क्या हमारे पास कैलकुलेशन थोड़ी कम हो जाती है। जैसे कि क्या होता है कि हमारे पास अल ए बी सी ये हमारे पास ऑब्जर्व वैल्यूज हैं। अब ऑब्जर्व वैल्यू और Most Probable Value में डिफरेंस तो रहता है, तो वो उस डिफरेंस को एक कांस्टेंट मान के चलते हैं इसमें कि इन दोनों का जो एरर है, कौन सा एरर आता है, Most Probable Value और ऑब्जर्वेशन वैल्यू के बीच का जो एरर होता है उसे हम शायद रेजिडुअल एरर कहते हैं ना। तो रेजिडुअल एरर को इसमें आ, जैसे किसी कोफिशिएंट से मान के चलते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर रिप्रेजेंट कर लिया मान लो के वन, के टू, के थ्री से, कि ए में जो है हमारे पास जो रेजिडुअल एरर है वो के वन है, ए में, ए ऑब्जर्वेशन वैल्यू में, बी में जो है हमारे पास के टू है और जो सी में हमारे पास के थ्री है। तो इसमें हम रेजिडुअल एरर्स को इंक्लूड करके चलते हैं, तो हमारे पास जो कैलकुलेशन होती है वो थोड़ी कम हो जाती है। कैसे कैलकुलेशन कम होती है वो एग्जाम्पल में अभी हम सॉल्व करेंगे। तो मैं आपको बस एक ओवरव्यू दे देता हूँ कि इसको हम जो कहते हैं Method of Differences कहते हैं कि the above direct method of solving the normal equations is very laborious since it involves large numbers. तो हमारे पास जो मल्टीप्लाई करना पड़ रहा था, जैसे इस एग्जांपल में हमने मल्टीप्लाई किया था, फोर को मल्टीप्लाई किया था इस वैल्यू से और थ्री को मल्टीप्लाई किया था वन थर्टी फोर वाली वैल्यू से, तो ये थोड़ा ज़्यादा मेहनत का काम हो जाता है। तो उसी को कम करने के लिए दूसरा मेथड आया। In order to make them as small as possible we can solve the equation by method of differences. तो जो रेजिडुअल एरर्स को इंक्लूड करते हैं तो उसे Method of Differences कहते हैं। Set of values is assumed for the most probable values of the unknown quantities and the most probable series of errors are determined by normal equation. लिखना हमें उसके लिए भी नॉर्मल इक्वेशन ही है, क्योंकि जब भी हम Most Probable Value निकालेंगे तो उसके लिए हमें नॉर्मल इक्वेशंस लिखनी पड़ेंगी। तो इसमें जो नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे वो हम रेजिडुअल एरर्स के लिए लिखेंगे, जो भी हम एज्यूम करके चल रहे हैं। फिर जो वैल्यू आएगी रेजिडुअल एरर्स की उसको हम बाद में कॉन्ट्राडिक्ट और काउंटर करके ए, बी और सी जो भी वैल्यूज है हमारे पास उसमें ऐड करके या फिर माइनस करके जो भी एरर आएगा उसको Most Probable Value find out कर लेंगे हम। The error are so found are then added algebraically to the observed value to get the most probable value. मैंने आपको तीन एरर बताए थे, ट्रू एरर बताया था, ट्रू एरर बताया था, मोस्ट प्रोबेबल एरर बताया था और हमारे पास रेजिडुअल एरर बताया था। तो अगर मैं आपको रिवाइज करा दूं एक बार, रेजिडुअल एरर बताया था। अगर हम ट्रू एरर क्या होता है हमारे पास, ट्रू वैल्यू और, अ, जो मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू, जो सॉरी, अ, जो ऑब्जर्व वैल्यू होती है वो ट्रू एरर है हमारे पास, और जो मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू और ट्रू वैल्यू के बीच का डिफरेंस होता है मोस्ट प्रोबेबल एरर होता है, और रेजिडुअल एरर जो होता है वो हमारे पास मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू और ऑब्जर्व वैल्यू के बीच का डिफरेंस होता है। तो जब हम ऑब्जर्व वैल्यू हमें पता है, अगर उसमें हम रेजिडुअल एरर एल्जेब्रिकली ऐड कर देंगे तो मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू निकल आती है। तो Method of Differences में हम वही सेम केस करेंगे। अगर हम एग्जाम्पल से समझें तो ये इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। इसमें क्या है, the following observations of three angles A B C and were taken at one station. A की वैल्यू दे रखी है, वेट भी दे रखा है हमारे पास। ये हमारे पास सिंपल क्वेश्चन इसलिए बन रहा है क्योंकि हमारे पास जो कॉफिशिएंट है वो ए बी सी का हम वन ले रहे हैं। अगर यहीं पर टू ए की वैल्यू दी होती या टू बी की वैल्यू होती तो जब नॉर्मल इक्वेशन लिखते हैं तो टू से भी मल्टीप्लाई करना पड़ता है वेट के साथ साथ, पर यहाँ पर क्या कॉफिशिएंट वन है तो हमारे सिर्फ वेट से मल्टीप्लाई करेंगे तो नॉर्मल इक्वेशन मिल जाएगी हमें। तो इस इक्वेशन ये सॉल्व तो हम जो पहले हम डायरेक्ट मेथड से कर रहे थे वैसे भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन इसको हम क्या करेंगे मेथड ऑफ डिफरेंस से सॉल्व करके देखते हैं। मेथड ऑफ डिफरेंस में तो इसमें जो सॉल्यूशन कर रहा हूँ मैं वो मेथड ऑफ डिफरेंस से कर रहा हूँ। Method of difference, method of differences, इसमें क्या है हमारे पास कि रेजिडुअल एरर को ऐड करना है। अगर हम ऑब्जर्व, ऑब्जर्व वैल्यू में रेजिडुअल एरर को ऐड कर देंगे तो मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू मिल जाएगी। तो हमने तीन अननोन है, एक ए है एक बी है, हमें तीन एंगल ही की, अ, मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू निकालनी है जो तीन अननोन है ए बी सी। तो हम रेजिडुअल एरर कितना एज्यूम करेंगे, हम एज्यूम करेंगे कि जो रेजिडुअल एरर है, ये सब gate में लिखना नहीं होता, gate एग्जाम अगर हम दे रहे हैं तो, बट ये समझने के लिए कि एज्यूम कर लिया हमने के वन के टू और जो के थ्री है ये रेजिडुअल एरर्स हैं किस में, रेजिडुअल एरर्स हैं, अ, ए में, ए वैल्यू बी वैल्यू में एंड सी वैल्यू में। तो अगर हम मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू निकालेंगे ए की, तो आप खुद बताइए कैसे लिखोगे। ए की लिखोगे आप observe value seventy five degree thirty two minute forty six point three second और प्लस रेजिडुअल एरर। तो ये हमारे पास मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू हो गई ए की। अगर हमें के की वैल्यू पता चल जाए उसको ऐड कर देंगे इस वैल्यू ऑब्जर्व वैल्यू में तो ए की मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू निकल जाएगी। तो मेथड ऑफ डिफरेंसेस में क्या हम के वन की वैल्यू निकालेंगे, के टू की वैल्यू निकालेंगे और के थ्री की वैल्यू निकालेंगे।
सिमिलरली अगर आप लिखोगे बी की वैल्यू, बी की Most Probable Value कैसे लिखोगे, बी की लिखोगे 55 degree 09 minute 53.2 second plus K two, और सी की लिखोगे आप 108 degree 9 minute and twenty eight point eight second plus K three. ये हमारे पास तीन इक्वेशन लिख ली हमने Method of Differences के तरीके से, लेकिन हम क्या करेंगे, इसको आगे भी लिखेंगे। अगर आगे लिखेंगे तो जो हमारे पास आ रहा है, आ, हमारे पास और दो इक्वेशन है, एक ये है, तीन इक्वेशन है सॉरी, ए प्लस बी है, बी प्लस सी है और ए प्लस बी प्लस सी है। अगर हम ए की वैल्यू पता है, बी की वैल्यू पता है, सी की वैल्यू पता है, अगर इन दोनों को ऐड कर लेते हैं, ए प्लस बी लिखते हैं इसी में आगे, अ, एक सेकेंड, इक्वेशन वन और ए और बी को जोड़ते हैं, अगर हम इक्वेशन ए और बी को जोड़ते हैं जो हमारे पास यहाँ पर है, मैं इसी साइड में लिख देता हूँ, तो हमारे पास ए की वैल्यू ये है और बी की वैल्यू ये है, तो हम ए प्लस बी की वैल्यू लिखेंगे। अगर इन दोनों को जो नीचे हमने Most Probable Value लिखा है उसी को ऐड करके लिखते हैं, ये क्वांटिटी और ये क्वांटिटी को ऐड करते हैं, तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास आएगी 130 degree 42 minute and 39.5 second plus K one plus K two. और ऐसे ही हमारे पास फिर क्या है, हमारे पास बी प्लस सी है, अगर हम बी और सी को ऐड करते हैं तो ये देखिए ये वाली और ये वाली हमारे पास वैल्यू सेम नहीं है, क्योंकि हमारे पास ये Most Probable Value है। अगर हमें के वन और के टू की वैल्यू पता चल जाए तो Most Probable Value पता चल जाए। और ऐसे ही अगर हम बी और सी को ऐड करते हैं इन दोनों क्वांटिटी को, तो बी और सी को ऐड करके लिखेंगे तो वो कितना आएगा हमारे पास 163 degree 19 minute 22 second plus K two plus K three. और तीसरी इक्वेशन क्या है हमारे पास, तीसरी इक्वेशन है ए प्लस बी प्लस सी, तीनों को ऐड करना है, एक ये क्वांटिटी, ये क्वांटिटी और ये क्वांटिटी, तीनों को ऐड करके लिखेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, वो आएगा 238 degree 52 minute 8.3 second, 52 minute 8.3 second plus K one plus K two and plus K three, तीनों ऐड है हमारे पास ए बी सी, तो तीनों का रेजिडुअल एरर आएगा। अब हमारे पास जो नॉर्मल इक्वेशन लिखते हैं वो के वन के टू के थ्री की लिखते हैं Method of Differences में, तो वो निकलेगा कैसे, अगर हम देखा जाए तो ए की वैल्यू हमारे पास ये है, बी की वैल्यू ये है, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, येलो ले लेता हूँ। ए की वैल्यू हमारे पास ये है, बी की वैल्यू ये है, सी की वैल्यू ये है, ए प्लस बी है, B plus C, A plus B plus C, और ये ऑलरेडी हमें गिवन है हमारे पास एग्जाम्पल में। तो ए की वैल्यू मीन्स इसको वन इक्वेशन मानते हैं, या फिर के वन के लिए अगर इक्वेशन लिखते हैं इसको वन मान के, इसमें से इसको माइनस किया हमने जो गिवन वैल्यू है, तो जो हमारे पास गिवन वैल्यू है पहली इक्वेशन से माइनस किया तो हमारे पास के वन की वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि हमारे पास इसी में से के वन ऐड किया था, तो वे जो के वन की वैल्यू आएगी वो ज़ीरो आ जाएगी, क्योंकि सेम क्वांटिटी थी हमारे पास। वैसे हम बी बी की वैल्यू लिखेंगे, बी के लिए जो हमारे पास वैल्यू थी इसी में हमने के टू ऐड कर दिया था ना, तो उसी में से माइनस करेंगे इसको भी, तो उसके लिए भी हम K two is equal to zero आ जाएगा, क्योंकि सेम क्वांटिटी है। और फिर हमारे पास थर्ड क्या है, के थ्री, के थ्री को भी ज़ीरो कर देंगे, क्योंकि इसी में हमने के थ्री ऐड किया था। फिर इसके बाद हमारे पास के थ्री ज़ीरो हो गया। अब हमारे पास जो ए प्लस बी की जो वैल्यू थी, जो आ, मैंने ब्लू पेन से लिखी थी, वो ए प्लस बी की वैल्यू इसमें से माइनस करेंगे। जब इसमें से माइनस करेंगे तो हमारे पास जो आएगा वो के वन और के टू का ऐड आएगा, के वन और के टू बचेगा, के वन प्लस के टू बचेगा, किसके बराबर बचेगा, प्लस का टू पॉइंट वन सेकेंड। और जो के टू फिर थर्ड वाली बी प्लस सी वाली को ऐड करके माइनस कर देंगे तो K two plus K three is equal to plus का ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड। और लास्ट इक्वेशन जो मैंने ब्लू पेन से लिखी थी ये इस कॉर्नर में, उसको इस इक्वेशन से माइनस कर देंगे तो K one plus K two plus K three is equal to कितना आ जाएगा, प्लस का वन पॉइंट फाइव सेकेंड। अगर आप देखना चाहते हो तो मैंने जो ब्लू पेन से लिखी थी वो जो इक्वेशन आई थी हमारे पास A plus B plus C की जो आई थी हमारे पास इक्वेशन, वो कितनी आई थी हमारे पास, वो आई थी हमारे पास टू थर्टी एट डिग्री। अगर आप थोड़ा रिवाइज रिवाइंड करके देख लोगे पीछे तो आपको ये वैल्यू मिल जाएगी eight point three second plus K one plus K two plus K three. अब ये वाली इक्वेशन को जो हमारे पास इक्वेशन थी इस वाली इक्वेशन से माइनस कर देंगे तो ये वाला रिजल्ट आ जाएगा हमारे पास। तो ऐसे हमने बी प्लस सी वाले को माइनस किया और ए प्लस बी वाले को भी माइनस किया, साथ में ए वाले को, बी वाले को, सी वाले को माइनस किया। फिर अब हमारे पास इसके आगे का जो प्रोसेस है नॉर्मल इक्वेशन लिखना है, लेकिन नॉर्मल इक्वेशन लिखने के लिए हमें वेट चाहिए, क्योंकि वेट तो हमारे पास ए बी सी इन इक्वेशंस का गिवन है। तो जो वेट गिवन है हमारे पास इस इक्वेशन का गिवन है, जब हम माइनस करते हैं, मैंने आपको पहले बताया था कि किसी कांस्टेंट क्वांटिटी से माइनस करते हैं तो वेट हमारे पास सेम रहता है। तो इसमें वेट हमारे पास कितना रहेगा, थ्री हो जाएगा इसका भी, क्योंकि ये वाली इक्वेशन माइनस की थी। इसका वेट हो जाएगा हमारे पास टू और इसका वेट हो जाएगा हमारे पास इसका वेट हो जाएगा टू, जो हमारे पास ऑलरेडी गिवन है, सेम रहेगा वेट, और इसका वेट हो जाएगा हमारे पास ये वाला टू, और इसका वेट हो जाएगा ये वाला वन, और इसका वेट हो जाएगा वन। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे A plus B plus C ना हो के, ना ए है, ना हमारे पास बी है, ना सी है, हमारे पास कितनी वैल्यू आ गई है, K one, K two, K three. K one है, के टू है, के थ्री है। तो जैसे कि नॉर्मल इक्वेशन हम लिखते थे ए, बी और सी के लिए, यहाँ पर नॉर्मल इक्वेशन किसके लिए लिखेंगे हम, Method of Differences में नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे के वन के लिए, के टू के लिए और के थ्री के लिए। और हमारे पास ये इतना लेबोरियस नहीं रहेगा क्योंकि हमें वहाँ पे सारे एंगल जितना भी जैसे टू थर्टी एट डिग्री होता था उसको मल्टीप्लाई करना पड़ता था। यहाँ पे क्या हम सिर्फ इस वाली वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करके लिखना पड़ेगा जो भी वेट है हमारे पास। जैसे अगर हम ए बी सी के लिए ए के लिए लिखते हैं नॉर्मल इक्वेशन तो टू को हमें इस क्वांटिटी से जो एंगल गिवन है उससे मल्टीप्लाई करना पड़ता। यहाँ पे हम टू को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, जब के वन या के टू के लिए नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे वो टू पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो हमारे पास जो ये Method of Differences है वो ईजी भी हो जाता है। तो अगर इसको सॉल्व करें, नॉर्मल इक्वेशन लिखते हैं K one, K two, K three के लिए, ये आप एक बार देख लीजिए और अच्छे से देख लीजिए। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक बार कि के वन की वैल्यू कितनी है, के टू की, फिर नॉर्मल इक्वेशन लिखते हैं। तो हमारे पास इक्वेशन जो बनी वो K one is equal to zero बनी, वेट हमारे पास थ्री है, के टू की वैल्यू जो बनी वो जीरो है, सॉरी ये के टू की वैल्यू भी जीरो है, वेट टू है, और के थ्री की वैल्यू भी हमारे पास जीरो बनी, वेट टू है। फिर हमारे पास K one plus K two की वैल्यू जो बनी थी वो टू पॉइंट वन सेकेंड बनी थी, K one plus K two जिसका वेट टू है। फिर हमारे पास K one, K two plus K three बना, के टू प्लस के थ्री जिसका वेट हमारे पास K two plus K three कितना है, जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड, जिसका वेट वन है। और फिर हमारे पास K one plus K two plus K three is equal to कितना है, वन पॉइंट फाइव सेकेंड, जिसका वेट वन है। तो हम सबसे पहले लिखेंगे नॉर्मल इक्वेशन। नॉर्मल इक्वेशन किसके लिए लिखेंगे, normal equation for K one. K one के लिए वैल्यू एक ये इक्वेशन आएगी, एक यहाँ पर के वन है और एक यहाँ पर के वन है, तीन इक्वेशन आएंगी। तो हम नॉर्मल फॉर इक्वेशन पहले वेट से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री इंटू कॉफिशिएंट हमारे पास वन है into K one is equal to three into zero. तो हमारे पास कितना बन गया ये, ये जो बन गया वो हमारे पास बन गया three K one is equal to zero. वैसे ही हम अगला अगर लिखेंगे ये वाली इक्वेशन, तो पहले हमारे पास वेट, फिर कॉफिशिएंट और फिर equation K one plus K two is equal to two point one second. तो जब इसको सॉल्व करके लिखोगे तो कितना बन गया, ये हो गया हमारे पास टू के वन ये हो जाएगा हमारे पास two K one plus two K two is equal to, sorry ये भी हमारे पास वेट से मल्टीप्लाई होगा तो इसको वेट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये हो जाएगा हमारे पास फोर पॉइंट टू सेकेंड। फिर हमारे पास ये वाली इक्वेशन लिखेंगे, इसमें हमारे पास वेट है वन, कोएफिशिएंट है वन और equation K one plus K two plus K three, तो ये किसके बराबर आ गया वन पॉइंट फाइव सेकेंड के बराबर, क्योंकि वेट भी हमारे पास वन है। तो इसको सॉल्व करेंगे K one plus K two plus K three is equal to one point five second. अब क्या हमारे पास इसको ऐड कर देंगे, इसको ऐड कर देंगे, तो जब ऐड करोगे तो three plus two plus one six K one हो जाएगा, six K one plus two K two, two और three, three K two, two plus one three K two और plus K three is equal to, इसको ऐड करेंगे तो फाइव पॉइंट सेवन सेकेंड। तो एक इस इक्वेशन को याद रखना है हमें, ये आप लिख लीजिए, मैं इसको हटा देता हूँ। फिर हम नॉर्मल इक्वेशन लिखते हैं के टू के लिए। नॉर्मल इक्वेशन अगर लिखेंगे हम के टू के लिए, normal equation for K two, आपने वो इक्वेशन तो आपने नोट कर ली होंगी जो मैंने ये ब्लू पेन से यहाँ पर लिखी थी, तो उसी से मैं नॉर्मल इक्वेशन लिख रहा हूँ। Normal equation for K two, normal equation for K two वो कितना हो जाएगा, नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे तो two K two is equal to zero और हमारे पास टू इंटू का यहाँ पे जो था हमारे पास, यहाँ पर था ना एक इक्वेशन जो इस लाइन में थी इक्वेशन, वो वाले से लिखेंगे तो two K two, sorry two K two नहीं, two K one plus two K two, क्योंकि वेट टू है, इज इक्वल टू हमारे पास फोर पॉइंट टू सेकेंड आ जाएगा। फिर हमारे पास थर्ड इक्वेशन में हमारे पास के टू, तो वेट हमारे पास वन है, सेम टू सेम रहेगा, K one plus K two plus K three और लास्ट में इज इक्वल टू कितना था वन पॉइंट फाइव सेकेंड। अब इसको ऐड कर देंगे और इसको ऐड कर देंगे, तो इसको ऐड करके जो वैल्यू आएगी हमारे पास वो आएगी three K one plus six K two plus two K three, two K three, तो इज इक्वल टू कितना आ जाएगा हमारे पास सिक्स पॉइंट टू सेकेंड। इन दोनों को ऐड करेंगे तो one point three, four point two और एक और इक्वेशन बच गई हमारे पास। इसमें चार इक्वेशन आएंगी। हम किसके लिए नॉर्मल इक्वेशन लिख रहे हैं, के टू के लिए, तो एक ये हो गया, एक ये हो गया, दो तीन चार, एक और इक्वेशन बच गई इसमें, वो हमारे पास, एक सेकेंड, एक और इक्वेशन बच गई हमारे पास, वो भी लिख लेते हैं। तो इसमें लिखेंगे जो थर्ड इक्वेशन बच गई हमारे पास, बी प्लस सी वाली, एक तो ये रहेगी रहेगी हमारे पास, क्योंकि इसमें भी हमारे पास के टू है, तो इसकी जो इक्वेशन थी वो सेम रहने देते हैं वन पॉइंट फाइव सेकेंड। एक और जो रह गई थी वो बी प्लस सी वाली और के टू प्लस के थ्री वाली, तो उसका वेट हमारे पास भी वन है तो सेम रहेगी। सेम क्या रहेगी, जो के टू प्लस के थ्री की वैल्यू थी, K two plus K three is equal to point five second. अब इसको ऐड करना है, तो जहाँ जहाँ पर के टू आ रहा है, जिस इक्वेशन में के टू आ रहा है वो सारी इंक्लूड करनी पड़ेंगी हमें नॉर्मल इक्वेशन लिखने के लिए। तो आप ये खुद से सॉल्व कीजिए और इसको सॉल्व करोगे तो जो नॉर्मल इनको ऐड करोगे सॉल्व करने के लिए तो थ्री के वन जो वैल्यू आएगी वो आएगी three K one plus six K two, आज फिर से ये दिक्कत कर रहा है, three K one plus six K two, sorry ये हमारे पास सिक्स के टू प्लस हमारे पास इसके बाद आ जाएगा two K three is equal to six point two second. तो इसको ऐड किया चारों इक्वेशंस को और नॉर्मल इक्वेशन लिख ली के टू के लिए। वैसे सेम टू सेम हम नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे के थ्री के लिए। अब के थ्री के लिए मतलब सी की वैल्यू एक दो तीन नॉर्मल इक्वेशन के अंदर इंक्लूड करना पड़ेगा जहाँ जहाँ के थ्री आ रहा था। तो के थ्री के लिए नॉर्मल इक्वेशन लिखेंगे तो सिंपल है, two K three is equal to zero and second वाली लेंगे ये वाली बी प्लस सी वाली, तो के टू प्लस के थ्री और वेट हमारे पास कितना था टू था और कॉफिशेंट तो वन ही है, तो two into K two plus K three is equal to and sorry इसका वेट तो वन है तो हमारे पास ये वन ही रहेगा। मीन्स नॉर्मल इक्वेशन लिखनी है के टू के लिए तो one into K two plus K three, इसका वेट वन है ना, तो ये आ जाएगा हमारे पास पॉइंट फाइव सेकेंड। और जो इसका भी वेट वन है और कॉफिशेंट भी वन है, वेट वन है कॉफिशेंट वन है, तो K one plus K two plus K three is equal to कितना था वन पॉइंट फाइव सेकेंड। इन तीनों को ऐड करेंगे तो जो नॉर्मल इक्वेशन आएगी के थ्री के लिए वो आ जाएगी K one plus two K two plus four K three is equal to two second. तो एक ये थर्ड इक्वेशन हो गई normal equation for K, K three. और जो हमारे पास सेकंड आई थी normal equation for K two वो कितनी आई थी three K one plus six K two plus two K three is equal to six point two second. और जो हमारे पास normal equation for K one आई थी वो आई थी six K one plus three K two plus K three is equal to five point seven second. अब हमारे पास तीन इक्वेशन है, तीन अननोन है, K one K two K three, तीन अननोन तीन इक्वेशन, तीन अननोन तीन अननोन है और तीन इक्वेशंस हैं। अननोन कौन कौन से हैं? के वन है, के टू है, के थ्री है। अब इन तीनों को सॉल्व करके हमें वैल्यू निकालनी है के वन की, के टू की, के थ्री की। तो हमारे पास इन तीनों को सॉल्व करने के बाद जो वैल्यू आएगी K one, K two, K three की, वो आएगी K one is equal to, अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो के वन की वैल्यू आएगी जी ज़ीरो पॉइंट, ये आएगी हमारे पास zero point five eight second, zero point five eight second. K two की वैल्यू आएगी हमारे पास zero point seven five second और जो के थ्री की वैल्यू आएगी वो आएगी हमारे पास minus zero point zero two second. तो जो भी हमारे पास अर्थमेटिक साइन होगा वो लेना है हमें। तो K one, K two, K three की वैल्यू आ गई। अब हमें ये आंसर नहीं हुआ हमारे पास, हमारे पास क्या निकालना था? मोस्ट प्रोबेबल निकालना था ईच एंगल का। ईच एंगल कौन सा है? ईच एंगल है हमारे पास ए, ये जो एंगल है वो ए, बी और सी की वैल्यू चाहिए हमें। तो K one, K two, K three निकल गया। तो मैंने आपको पहले ही लिखवाया था कि के वन को ऐड करेंगे इस ऑब्जर्व वैल्यू में, ऑब्जर्व वैल्यू ऑफ ए को, ये रेजिडुअल एरर है हमारे पास। K one, K two, K three जो आए वो हमारे पास रेजिडुअल एरर आए। रेजिडुअल एरर को ऐड करेंगे ऑब्जर्व वैल्यू में तो हमारे पास मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू निकल जाएगी। तो हमारे पास मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू ए की क्या हो जाएगी, जो ऑब्जर्व वैल्यू है उसको के वन ऐड कर देंगे ए में, बी में हम के टू को ऐड कर देंगे और सी में से जो इसका अर्थमेटिक साइन है जैसे नेगेटिव आई है वैल्यू तो इसको माइनस कर देंगे सी से। तो जब हम इसको माइनस करेंगे तो जो भी हमारे पास रिजल्ट आएगा वो मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू आ जाएगा। तो हमारे पास जो आया, जैसे हमारे पास क्या हुआ कि ए की वैल्यू जो मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू अगर हम लिखेंगे, आपने के वन की वैल्यू नोट कर ली ना, उसी से हम लिखेंगे K one, K two, K three की वैल्यू जो है। तो ए की वैल्यू जो मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू हुई वो कितनी हुई, वो हमारे पास हुई seventy five degree thirty two minute forty six point three second plus K one. K one की वैल्यू कितनी है हमारे पास, के वन की वैल्यू हमारे पास पॉइंट फाइव एट सेकेंड, तो प्लस का है तो इसमें ऐड कर देंगे। तो ए की जो मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू आएगी एंगल ए की वो आएगी seventy five degree thirty two minute forty six point three eight second, point eight eight है तो पॉइंट एट एट सेकेंड आएगा, sorry forty six point eight eight second. ये हमारे पास मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू हो गई ए की। जो बी की हम लिख रहे थे मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू वो हो जाएगी हमारे पास fifty five degree nine minute fifty three point two second plus K two. और के टू की वैल्यू कितनी है हमारे पास? प्लस का zero point seven five second. इसको ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा Most Probable Value बी की? Fifty five degree nine minute and fifty three point nine five second, fifty three point nine five second. और हमारे पास सी की वैल्यू जो होगी वो होगी one zero eight degree nine minute twenty eight point eight second plus K three. लेकिन के थ्री की वैल्यू नेगेटिव में आई न, क्योंकि अर्थमेटिक साइन लेंगे, zero point zero two second आई, कितनी है? Zero point zero two second. तो इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी one zero eight degree nine minute and twenty eight point seven eight second. तो ये जो हमारे पास वैल्यूज हैं, ये जो हमारे पास वैल्यूज हैं, ये हमारे पास Most Probable Values हैं ए, बी और सी की। तो ये हमारे पास आंसर है एक्चुअली। तो आप अच्छे से इसको सॉल्व कीजिए। मैंने आपको एक प्रोसीजर बता दिया है कि कैसे Most Probable Value निकालना है। कैलकुलेशन आप खुद से भी कर सकते हो, कोई इतना हार्ड कैलकुलेशन नहीं आता है इसका, नॉर्मल कैलकुलेशन है। तो आप इसको अच्छे से सॉल्व कीजिए और अपना आंसर इस Most Probable Value से मैच कीजिए। ये आपका फाइनल रिजल्ट है Most Probable Value of each angle. अब इसके बाद हमारे पास जो बचा हुआ है वो बचा हुआ है और दो तीन एग्जाम्पल बचे हुए हैं Most Probable Value के, और उसके बाद जो मैं आपको कराऊंगा वो कराऊंगा एरर्स एंड देयर एडजस्टमेंट। हम फोर्थ यूनिट पर चलेंगे, तो मैं ये आगे नेक्स्ट लेक्चर में कवर करूँगा। अगर आपको मेरा लेक्चर पसंद आया, मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। अगर आपको इसके बीच में कोई भी डाउट है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, मैं उसका जो भी आपका डाउट होगा उसको, अ, दूर करूँगा। और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप मेरे साथ telegram channel पर भी जुड़ सकते हैं, और जिसका डिस्क्रिप्शन आपको, अ, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you.